नमस्कार दोस्तूं मैं आनंद आपका स्वागत करता हूँ और आज आपसे चर्चा करना चाहता हूँ की हर एक समाज में अपराध के लिए सजा की विवस्था होती है हर अपराधी को सजा दी जाती है और सजा भी मुक्कित दो प्रकार से दी जाती है एक सजा होता है कठोर सजा जैसे आप साओधी अरब बगारे में आज भी सुनते हैं भारत और अनेक मुलकों में ये पहले इतिहास में हुआ करता था लेकिन आज के समय में बंद हो चुका है उसे कहते हैं कठोर सजा जैसे चोरी करने पर हाथ कार देना बलात कार करने पर लिंक कार देना इत्यादी अनेकों प्रकार की जैसे आखे फोर देना सूली पर चढ़ा देना कोडों से मारना ऐसे पहले अपराधों के लिए ऐसी सजाएं प्रचलित थी लेकिन बाद में क्या हुआ कि इन्ही नरम कर दिया गया आज हमारे देश में नरम सजाओं का प्रावधान है कि याद यह आप चोरी की हैं तो आपको मारा पीटा नहीं जाएगा आपको जेल में बंद कर दिया जाएगा तो मुख्यत है दो प्रकार से सजा प्रचलित हैं एक होता है कठोर सजा और एक होता है नरम सजा तो आज मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ कि क्या किसी अपराध के लिए कठोर सजा दी जानी चाहिए या नरम सजा दी जानी चाहिए तो इस पर मैं अपनी राय रखूँ उससे पहले मैं आपको एक खास प्रिस्थिती देना चाहता हूँ एक सची कहानी एक सची घटना बताना चाहता हूँ उस घटना के आधार पर आप निर्णे लीजियेगा कि क्या किसी अपराद की सजा छोटी होनी चाहिए या बड़ी होनी चाहिए तो मेरे प्यारे देस्वासियो वह कहानी ये है कि एक स्कूल था एक स्कूल में प्राइविट स्कूल उस स्कूल में एक महिला सिक्षिका काम करती थी उन महिला सिक्षिका उनकी सैलरी मतलब मुस्किल से 4-5-6़जार के पीच रही होगी और वो दस साल पंदा साल से उस स्कूल में काम कर रहे थी पहले आप विचार कर लिजेगा दस साल पंदा साल कहने में आसाल लगता है लेकिन बहुत लंबा समय होता है दस साल पंदा साल से वो काम कर रही थी और उनके घर में तिजोरी थी और उस तिजोरी में करीब करीब सारस सत्तर हजार रुपए और gra़ा हूँ था एक दिन वो स्कूल आई हुए थी और स्कूल जब आई तो बीच में उनको फोन आया पता चला कि उनके घर का सोना और उनके घर का नगदी भ fuss भात धाई लाख रुपए और 70-75 जार रुपए कैस उनके घर का चोरी हो चुका है जब वो महिला सिक्षिका ने इस बात को सुनी तो उन्हें उस स्कूल में चक्कर मार दिया बेहोस हो गई बहुत ज़्यादा दुखी हुई कुछ प्रस्तियों में तो किन्ही किन्ही की मौत भी हो जाती है हार्ट अटैक आने से तो आप कल पना कर सकते हैं कि जो सिक्षिका जो 5,000 रुपए महिने का पा रही है मतलब 60,000 रुपए वो साल का पा रही है अगर वो वैसे तो 5,000 रुपए खर्च हो जाने है अगर सेविंग्स की रूप में कहा जाए तो 5,000 रुपए सैलरी पाने वाली कोई भी कर्मशारी उसको 3,5-3,000 रुपए बनाने में कम से कम 20-25 साल का समय लगेगा यदि वो इस प्रकार सैलरी पा रही है तो तो ऐसी एस्थिती में कोई चोर रातो रात उसके पैसों को हड़प ले गया चुरा ले गया और ऐसी प्रस्थिती में वह महिला सिक्षी का बेहोस हो जाती है कुछ लोग मर भी जाते हैं हाट अटाटाइक से और जब वो हाट अटाटाइक से मरते हैं तो आप इमेजिन नहीं कर सकते कि उनके सरीर में कितनी वेदना और कितना दर्द और कितनी तड़प होती है कितना दुख होता है तो एक हिसाब से आप कह सकते हैं कि चोरी छोटा सपराद है कुछ मासूम लोग गए कुछ गुमराह लोग गए और जाकर चोरी कर लिए लेकिन आप कल्पना नहीं कर सकते कि उस चोरी से किसी की जिंदगी बरबाद हो जाती है जीवन भर की कमाई उसकी बरबाद हो जाती है और ऐस सिस्तितिम हम कहें कि चोरी छोटा सा अपराद है उसके लिए नरम सजाएं होनी चाहिए तो यह कहां तक सही होता है पहले जमाने में चोरी को एक गंभीर अपराद माना जाता था आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि चोरी की घटनाए जादा तर बढ़ रही है लोगों का होसला चोरी के परती बढ़ता हुआ जा रहा है तो चोरी कोई छोटा मूटा अपराद नहीं है यह लोगों को तबाह कर देता है लोगों की जीवन भर की कमाई को बरबात कर देता है और लोगों की मौत का भी कारण बन सकता है तो चोरी अब बताईए चोरी के लिए जो अपराद हमारे समाज में प्रचलित है हमारे समाज में अभी क्या हो रहा है पहली बात तो चोर पकड़ा नहीं जाता पकड़ा भी गया तो पुलिस से साथ गाठ करके वह छूट जाता है वहां से भी एकर वो माली जिसके उपर केस चलान सब हो गया तो वह कोट जाएगा कोट बीसो साल वह जाएगा उसको सजा ही नहीं हो पाती है कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि सासन विवस्था कानून विवस्था इतनी लचर हो चुकी है कि किसी भी अपराद के लिए क्या सही सजा होनी चाहिए वह सजा हो ही नहीं पा रहा है तो अपराद बढ़ते जा रहे हैं तो एक बात ध्यान रखिएगा कोई भी अपराद होता है वह छोटा नहीं होता वह जीवन को तबाह करने वाला होता है तो अब मैं आपकी उपर छोड़ता हूँ कि आप निर्णय करिए आप बताईए मुझे कि क्या अपराधों के लिए सजा नरम होनी चाहिए या कठोर होनी चाहिए एक आदर्स समाज की स्थापना के लिए सजाओं को नरम होना चाहिए या कठोर होना चाहिए यह निर्णय मयाब की उपर छोणता हूँ हो सकेगा तो कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर रखिएगा जय हिंद जय भारत